हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं तड़के दाल की recipe. बहुत इजी है बनाना और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी अरहर की दाल ले ली थी, इसको 10 मिनट के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। अच्छे से फूल चुकी है, ये 10 मिनट में इतनी फूल जाती है कि आप हाथ से भी तोड़ोगे तो आसानी से टूट जाती है। क्वांटिटी दाल की आप बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से। अब इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। यहाँ पे दो से तीन बार अच्छे से पानी से धोना है। ये देखिए मैंने अच्छे से साफ़ कर ली है, दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया था। अब इसको कुकर में डाल डाल दिया है। साथ में एक कटोरी दाल ली थी तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी के करीब पानी लिया है। पानी की क्वांटिटी और दाल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें डाल दिया है मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर, साथ ही इसमें थोड़ी सी आधा चम्मच हल्दी ऐड की है मैंने, नमक डाला है एक चम्मच के करीब और ये आधा चम्मच डाली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर। अब इसको और साथ ही यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब घी इसमें डाल दिया। यहाँ पे आप घी भी, घी यूज करिएगा, तेल इसमें यूज बिल्कुल मत करिएगा। एक चम्मच घी डालने के बाद अब कुकर के ढक्कन को लगा दिया था और यहाँ पे मैंने तीन सीटियाँ लगा ली हैं। सीटी भी आप अपने हिसाब से लगा सकते हो, आपकी दाल कितनी सीटियों में घुलती है। तीन सीटी के बाद ये आपको थोड़ी सी पतली दिख रही होगी, तो जी हाँ, यहाँ पे मैं थोड़ी सी इसको पतली सी ही बनाऊंगी, ज़्यादा पतली नहीं करना है। और बाकी का पानी ये है कि ये ठंडी होगी वैसे ही ये पानी भी कम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने फ्राई पैन रख दिया है। अब गर्म होने के लिए इसमें डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। तो यहाँ लगाएंगे तड़का। तो यहाँ पे एक चम्मच जीरा डाला है मैंने। उसके बाद लहसुन की छः से सात कलियाँ ली थी, लहसुन डाल दिया। लहसुन अच्छे से पक जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ तीन, दो हरी मिर्ची, इसको लंबा काट लिया था बीच में से मैंने। और हरी मिर्ची डालने के बाद इसको थोड़ा सा अलग से रख दिया कि ये ज़्यादा जले ना। उसके बाद लहसुन जैसे ही पक जाएगा तो इसमें डालने वाली हूँ एक बड़ी प्याज जो कि मैंने बारीक चॉप करके रखी हुई थी। और अब इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनना है, ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना है यहाँ पे प्याज को। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्ची काट ली थी, बारीक चॉप कर ली थी, तो उसको भी इसमें ऐड कर दिया है। प्याज हमारी यहाँ पे अच्छे से भुन चुकी है, जैसे कि हमें हल्का सा ब्राउन कलर चाहिए था इसका। तो यहाँ पे भूनने के बाद यहाँ पे अब मैं गैस की फ्लेम को अपना बंद कर दूंगी और इसमें डालने वाली हूँ एक चम्मच के करीब मैं कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि कलर बहुत अच्छा आता है। अब इस तड़के को हम दाल में ऐड कर देंगे। अब पानी आपको ज़्यादा दिख रहा है तो जैसे ही ये ठंडी होती जाती है ग्रेवी अपने आप ही थिक हो जाती है। तो देखिए बन के दाल है, तड़के वाली दाल बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ईजी है बनाना और यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है।
और लास्ट में मैंने इसको धनिए से सर्व कर दिया है। अगर मेरी ये वाली रेसिपी पसंद है, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये वाली रेसिपी कैसी लगी। इसको आप चावल के साथ, रोटी के साथ जैसे भी खाना चाहो खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही आसानी से ये बन जाती। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।